हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel medical tuber. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे निमोनिया के बारे में। निमोनिया के कारण, लक्षण और इससे बचने के क्या उपाय हैं, ये सब कुछ आज इस वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो को पूरा देखना जिससे कि आपको निमोनिया की पूरी जानकारी हो जाए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं कि निमोनिया होता क्या है। हमारे जो शरीर में दो फेफड़े होते हैं, दो लंग्स होते हैं हमारे, उसमें नीचे लंग्स के लास्ट में एयर स्पेसेस होते हैं जिन्हें हम एल्वियोलाई बोलते हैं। वो एयर स्पेसेस जो होते हैं उनमें हमारे जो ऑक्सीजन हम लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड उसे निकालते हैं, वो सरफेस एरिया को बढ़ाते हैं और वहाँ पे गैसेस का एक्सचेंज होता है। एल्वियोलाई में एयर की जगह पे पानी भर जाता है। इन्फेक्शन के कारण कोई भी बैक्टीरिया आ जाए जिससे कि यहाँ पे पस सेल्स बन जाएं और इन्फ्लेमेटरी सेल्स बन जाएं और उससे क्या होता है कि हमारे एल्वियोलाई में पानी भर जाता है। इसी को निमोनिया बोला जाता है। मतलब यही कि हमारे जो लंग्स हैं उनमें एयर की जगह पे पानी भर जाए, इन्फ्लेमेटरी सेल्स और पस सेल्स की वजह से उन एरिया, उस एरिया में पानी का भरना ही निमोनिया होता है। अब ये निमोनिया किसी एक पोजीशन पे हो सकता है या मल्टीपल पोजीशंस पे हो सकता है या पूरा लंग हमारा इन्फेक्ट कर सकता है या हमारे दोनों लंग्स में ये हो सकता है। और जब ये किसी मरीज को होगा तो उसकी वजह से क्या होगा कि ऑक्सीजनेशन का प्रोसेस जो है हमारा डिस्टर्ब हो जाएगा और ऑक्सीजन की लेवल जो है डाउन हो जाएगी और लगातार पेशेंट को फीवर रहेगा, उससे संबंधित और भी सिम्टम्स रहेंगे। अब करते हैं किसी भी इंसान को निमोनिया होता क्यों है। इसके दो कारण हैं। पहला कि जब भी किसी इंसान की इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है, प्रतिरक्षा तंत्र उसका बहुत वीक हो जाता है, या फिर जो बैक्टीरिया है वो बहुत ज़्यादा वायरुलेंट है, उसकी वजह से निमोनिया होता है। अब इम्यूनिटी की प्रॉब्लम किन लोगों को होती है, जैसे कि ओल्ड एज पर्सन है या फिर किडनी की प्रॉब्लम है किसी को, या फिर लंग्स की प्रॉब्लम है, या फिर कीमोथेरेपी की दवाइयाँ चल रही हैं, या फिर हाइपरटेंशन, डायबिटीज़, इन सारे जो ये मरीज होते हैं इनकी इम्यूनिटी वीक होती जाती है, उसकी वजह से ये इस बीमारी निमोनिया के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरा, जो लोग स्मोकिंग करते हैं, जिनको सिगरेट बीड़ी पीने की आदत होती है, उन लोगों में इसके चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। और अल्कोहल लेने वालों के लिए भी चांसेस बहुत रहते हैं, जिससे क्या होता है कि उनकी इम्यूनिटी वीक होती है और निमोनिया और इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसकी और भी वजह है, जैसे कि हमारे लंग्स में पहले से कोई बीमारी रही हो। बीमारी कैसे हो सकती है कि पॉल्यूशन से हो सकती है, जो गाड़ियों का धुआं और ये फैक्ट्री चिमनी वगैरह का जो धुआं होता है उससे इन्फेक्शन हो सकता है लंग्स में। और टीबी की प्रॉब्लम हो उससे भी निमोनिया के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ऑलरेडी फेफड़ा हमारा ख़राब है और उसकी वजह से और सिम्टम्स आ रहे हैं तो क्या होगा कि निमोनिया भी हो सकता है।
छोटे बच्चों में भी निमोनिया के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसका वही कारण है कि प्रतिरोधक क्षमता जो होती है वो वीक हो जाती है, जिससे कि इसके चांसेस बढ़ हो जाते हैं और ज़्यादा हो जाते हैं इसके चांसेस। और भी इसकी वजह है जैसे कि निमोनिया को कॉज करने वाला बैक्टीरिया हमारे लंग्स में आ जाए, फंगस वायरसेस आ जाए हैं और उसकी जो रेप्लिकेट करे जल्दी से और हमारे शरीर को कमज़ोर कर दे, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, उससे भी बहुत जल्दी होता है। अब बात करें बैक्टीरिया के बारे में तो ज़्यादातर निमोनिया जो होता है वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में होता है। 71 केसेस में आ, उसके जो बैक्टीरिया आता है उसकी वजह से निमोनिया कॉज होता है। उसमें जो हमारे बैक्टीरिया हैं वो Streptococcus pneumoniae, Staphylococcus aureus and H influenzae, ये वायरस बैक्टीरियाज हैं जो जिनकी वजह से निमोनिया होता है। और भी हैं, इकोलाई है, माइक्रो माइकोप्लाज्मा है और क्लेबसिएला है, ये सारे बैक्टीरिया होते हैं। वायरस की बात करें तो इन्फ्लुएंजी वायरस है, एडिनो वायरसेस हैं, ये सारे इन वायरसेस की वजह से निमोनिया कॉज होता है। एक अभी रिसेंट में चल रहा है कोरोना वायरस, इसकी वजह से भी लंग्स हमारे अफेक्टेड होते हैं। अब इसके सिम्टम्स के बारे में बात कर लेते हैं। पहले तो इसके सिम्टम्स जो आएंगे एक तरीके के वो होंगे जो हमारे लंग्स से रिलेटेड होंगे, जैसे कि हमारी खांसी का लगातार बना रहना, बलगम का आना, कफ और सर्दी, ये सारी बीमारियां हमें लगातार बनी रहेंगी। सांस लेने में भी प्रॉब्लम होगी, चलने फिरने में थकान हो जाएगी और ब्रीथिंग में आपको लगेगा कि सांस आ नहीं रही है। ये सभी सिम्टम्स जो हैं वो लंग से रिलेटेड हैं और इसमें कॉमन सिम्टम्स भी हो सकते हैं, क्योंकि जब बैक्टीरिया हमारी बॉडी में बढ़ रहा है, सेल्स बढ़ रही हैं, इन्फेक्टेड सेल्स बढ़ रही हैं, तो उससे क्या होगा कि और भी सिम्टम्स होंगे, जैसे फीवर, हेडेक, मसल्स पेन, उल्टियाँ भी आएंगी, ये सारे सिम्टम्स भी शो करेंगे। ज़्यादातर जो निमोनिया के पेशेंट होते हैं, बुखार आना, सर्दी रहना, खांसी रहना, सांस लेने में प्रॉब्लम होना, शरीर में दर्द, ये सारे सिम्टम्स दिखते हैं। अब बात करें इसके जांचों के बारे में, हमें कौन सी जांचें करवानी हैं जिससे कि हम निमोनिया के बारे में पता कर सकते हैं। सबसे पहले डॉक्टर्स इसके लिए एक्सरे करवाते हैं। एक्सरे से डॉक्टर्स बता सकते हैं कि निमोनिया है कि नहीं, उसका बैक्टीरिया जो है वो ब्लैक कलर का, ब्लैक कलर का एक्सरे में दिखाई देता है। अगर किसी के लंग्स में बैक्टीरिया दिख रहा है तो वहाँ पे क्या होगा, इन्फ्लेमेटरी सेल्स आ जाएंगी, तो उसकी वजह से वहाँ वाइटिश वाइटिश सा दिखाई देगा एक्सरे में। जब लंग, लंग्स में पस सेल्स बढ़ जाती हैं, पानी भर जाता है, तो वो एरिया जो है वाइट कलर का दिखाई देने लगता है। दूसरा, डॉक्टर्स जो है वो स्टेथोस्कोप से देख सकते हैं, उस पर उससे क्या होगा कि जो लंग्स की साउंड है वो चेंज हो जाएगी, डॉक्टर्स बता सकते हैं। तो ये एक स्टेथोस्कोप से और दूसरा एक्सरे, ये दो बेस्ट ऑप्शंस होते हैं सबसे पहले निमोनिया के बारे में पता करने के लिए। कुछ एक ब्लड टेस्ट भी होते हैं, जैसे कि सीबीसी कराएंगे। सीबीसी में क्या होगा कि टीएलसी काउंट में सबसे पहले न्यूट्रोफिल्स का काउंट बढ़ेगा, जिससे कि बता सकते हैं कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन बॉडी में है। सीआरपी की वैल्यूज़ बढ़ जाएंगी और ईएसआर की वैल्यू बढ़ जाएगी। और भी केसेस हो सकते हैं, लिवर में एल्ब्यूमिन का काउंट कम हो जाएगा, एसजीपीटी ये पैरामीटर्स जो है बढ़ जाएंगे और किडनी के पैरामीटर्स हैं, यूरिया क्रेटिनिन बढ़ जाएगा, सोडियम जो है कम हो जाएगा। तो ये सारी जांचें कराई जाती हैं ये देखने के लिए निमोनिया कौन सी स्टेज का है, ज़्यादा सीरियस सीवियर है तो उसकी ट्रीटमेंट उसी के अकॉर्डिंग किया जाता है। दूसरा इसमें बलगम की जांच होती है। स्प्यूटम लैब में भेजा जाएगा, उससे क्या होगा, ग्राम स्टेनिंग करके ग्राम नेगेटिव पॉजिटिव बैक्टीरिया देखा जाएगा। टीबी के केस में एएफबी स्टेनिंग कर सकते हैं जिससे कि बैक्टीरिया कौन सा बैक्टीरिया है, कल्चर कर सकते हैं जिससे कौन सा बैक्टीरिया है ये पता चल जाएगा। अब निमोनिया के इलाज के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे लंग्स में जो माइक्रोबियल एजेंट आया है उसको निकालना फर्स्ट प्रायोरिटी होती है। और अगर पेशेंट को फीवर है तो फीवर की दवाइयाँ दी जाएंगी। ऑक्सीजन की कमी हो जाती है निमोनिया के केस में तो ऑक्सीजन पे पेशेंट को रखा जाता है और इसके साथ साथ पानी की भी कमी हो जाती है तो उसे फ्लूइड भी दिया जाता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट निमोनिया के केस में रेस्ट करना है, क्योंकि हम जब काम करेंगे, किसी भी काम को करेंगे तो उससे क्या होगा, बॉडी ज़्यादा वर्क करेगी और हमारा फेफड़ा जो होगा वो ऑलरेडी बहुत कमज़ोर होगा, तो उसकी वजह से हम उस काम को नहीं कर पाएंगे क्योंकि ऑक्सीजन की कमी होती है तो हम नहीं कर पाते। इस वजह से निमोनिया के केस में फुल बेड रेस्ट करना है। और जब ये सारी मेन चीज़ें मेंटेन हो जाती हैं, जैसे कि ऑक्सीजन मेंटेन हो गया है और हमारा जो पानी की कमी थी वो मेंटेन हो गई है, तो उसके बाद क्या होता है कि एंटीबायोटिक हम चलाई चलाई जाती हैं पेशेंट को। जे जैसा बैक्टीरिया होगा, जितना बैक्टीरिया सीवियर होगा उसके अकॉर्डिंग एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं। उसकी देखा जाता है कि कौन कौन सी स्टेज है। माइल्ड केसेस में एम्पीसिलिन, एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट भी दी जाती है। सीवियर होता है, इन दवाइयों से रेजिस्टेंट होता है बैक्टीरिया, तो उस केसेस में और भी दवाई दी जाती हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें, लापरवाही ना करें। यही थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच पाएँ। Thank you so much.